Hello friends, welcome back to study with Tiwari channel. तो कैसे हो आप सब? तो बच्चों, आज की इस क्लास में हम संपूर्ण व्याकरण के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों पर चर्चा करेंगे। तो यदि आपने अभी तक मेरे चैनल स्टडी विद तिवारी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो आज की इस क्लास में हम हिंदी व्याकरण हैशटैग सेवन पढ़ेंगे। यदि आपने मेरे हिंदी व्याकरण हैशटैग वन से लेकर के हैशटैग सिक्स तक क्लासों को नहीं देखा है तो आप पहले उन क्लासों को देख करके इस हैशटैग सेवन को अटेंड करें। तो आओ बच्चों, इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो आप क्लास में लास्ट तक बने रहें। तो आज की क्लास को हम प्रारंभ करते हैं। और एक महत्वपूर्ण सूचना है आपके लिए, मेरी रोजाना class study with Tiwari channel पर शाम को सात पीएम होती है प्रत्येक दिन, तो आप ज़रूर जुड़ें। तो बच्चों, आज की इस क्लास में हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। व्यर्थ शब्द में किन वर्णों के मध्य संधि हुई है? यदि आपको व्यर्थ शब्द का संधि विच्छेद पता है तो आप इस क्वेश्चन का जवाब बहुत ही आसानी से दे सकते हो। तो मैं आपको पहले इस व्यर्थ शब्द में संधि विच्छेद करके बताती हूँ। तो व्यर्थ का संधि विच्छेद क्या होगा बच्चों? बी धन अर्थ। क्या होगा? वी धन अर्थ। अब आपको सिंपल पता चल गया वी में किसकी मात्रा लगी हुई है, ई की, और पीछे क्या आया हुआ है, आ। तो आप इसका जवाब आसानी से दे सकते हो, इसके राइट आंसर पर आप आसानी से जा सकते हो। जिस भी ऑप्शन में, जिस भी ऑप्शन में ई धन आ है वही व्यर्थ संधि हुई है, उसी में उन्हीं वर्णों के मध्य व्यर्थ संधि हुई है। तो व्यर्थ में क्या हुआ? ई और आ। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ बच्चों? फर्स्ट विकल्प। क्या हुआ बच्चों? फर्स्ट विकल्प। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों? मनोहर शब्द में किस संधि का उदाहरण, माफ करना, मनोहर शब्द किस संधि का उदाहरण है? गुण स्वर संधि, दूसरा है वृद्धि स्वर संधि, तीसरा है व्यंजन संधि और चौथा है विसर्ग संधि। तो बच्चों आपको सिंपल पता होगा, यदि आपको मनोहर शब्द का टुकड़ा करना आता है कि ये मनोहर शब्द बना कैसे है, तो आप सिंपल तरीके से इसके प्रकार पर भी जा सकते हो कि इसमें कौन सी संधि होगी। तो एक सेकंड हम इसके टुकड़े कर लेते हैं। मन है मन है धन हार, मन धन हर, मन धन हर, मन को हरने वाला। तो आपको पता है इसमें मन है में क्या आया हुआ है? विसर्ग। तो जिस भी ऑप्शन में विसर्ग हो तो उसका राइट आंसर वही होगा। तो गुण तो होगा नहीं, ना वृद्धि होगा इसमें, ना व्यंजन होगा। तो राइट आंसर कौन सा हुआ? फोर्थ विकल्प। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शब्द लय प्रत्यय से निर्मित नहीं है? तो बच्चों क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है उसको एक बार आप जरूर अंडरलाइन कर लें, उस शब्द को आप रेखांकित कर लें। तो इसमें पूछा क्या जा रहा है? नहीं है। तो देखते हैं इसका जो फर्स्ट विकल्प है वो क्या है? बितल। सेकंड विकल्प है इसमें शीतल, और थर्ड जो विकल्प है इसमें है मृदुल, और फोर्थ जो विकल्प है इसमें है श्यामल। तो यदि आपको लय प्रत्यय देखना है इसमें लय, तो वैसे तो चारों ऑप्शन में आपको लय प्रत्यय दिखाई दे रहा हो, इसमें भी लय है, इसमें भी लय है, इसमें भी लय है और इसमें भी लय है। लेकिन इसमें एक क्वेश्चन, एक जो ऑप्शन है वो ऐसा है जिसमें लय प्रत्यय नहीं है। तो आपको पता होगा, देखो इसके टुकड़े करो, यदि सार्थक टुकड़ा हो रहा है तो उसमें लय प्रत्यय होगा। शीत प्लस लय इसमें तो है, श्याम, श्याम प्लस लय इसमें भी है, मृदु प्लस लय इसमें भी है, लेकिन बी प्लस बित प्लस लय नहीं होगा। बी बित प्लस लय होगा क्या बच्चों? देखो सार्थक शब्द लग रहा है आपको सुनने में, तो बिल्कुल नहीं लग रहा। तो ये ऑप्शन क्या हुआ? राइट आंसर। तो इसमें क्या है? बी उपसर्ग है। इसमें क्या है बच्चों? बी उपसर्ग और तल मूल शब्द है। तो राइट आंसर कौन सा हुआ? बितल। अगला क्वेश्चन है इसमें, किस विकल्प में संबंध तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है? तो आपको पता होगा संबंध में क्या आते हैं बच्चों? का, की, के, रा, री, रे, रा, री, रे। तो इसमें देखो युद्ध भूमि, तो युद्ध की भूमि तो की आ गया इसमें, रण भूमि, रण की भूमि इसमें भी की आ गया, देव भूमि, देवताओं की भूमि या देवों की भूमि इसमें भी आ गया। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? उक्त सभी। इस इन तीनों एग्जाम, इन तीनों ऑप्शनों में क्या है बच्चों? संबंध तत्पुरुष समास। तीनों में, तीनों में क्या है? संबंध तत्पुरुष समास। नेक्स्ट देखते हैं इसमें अगला कौन सा है? निम्न में से कौन सा शब्द सर्वनाम नहीं है? तो इसमें क्या पूछा जा रहा है बच्चों? नहीं है। इसमें क्या पूछा जा रहा है? नहीं है। तो पहला विकल्प है इसमें उस, और दूसरा विकल्प है उसमें सड़क, तीसरा विकल्प है उसमें तुम, और चौथा विकल्प है मैं। तो आपको पता होगा बच्चों सर्वनाम, सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? छह। और छह में भी आपको पता होगा पहला होता है कौन सा होता है? पुरुषवाचक, दूसरा होता है निश्चित, तीसरा होता है अनिश्चित, चौथा होता है संबंध, पांचवा होता है निज और छठा होता है प्रश्नवाचक। तो तुम, ये तो है सर्वनाम मध्यम पुरुष में आता है, मैं, ये भी है, ये किसमें आता है? उत्तम पुरुष में। और उस उस किसका रूप है? यह का रूप है उस, यह का कारकीय रूप क्या है? उस। और वह का क्या होता है? इस, इश। तो बच्चों आपको समझ आया होगा सड़क क्या है। सड़क एक संज्ञा शब्द है। सड़क क्या है इस बच्चों? संज्ञा शब्द। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? दूसरा विकल्प। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस विकल्प में उद्देश्य विशेषण का प्रयोग हुआ है? पहला विकल्प है इसमें अच्छे लड़के, दूसरा विकल्प है इसमें दीपक होशियार है, तीसरा है इसमें यह बात सच है और चौथा है उक्त सभी। तो आई होप बच्चों आपने इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दे दिया होगा, ऐसी मैं आपसे आशा करती हूँ। तो देखते हैं, मैंने आपको बताया था विशेषण के दो होते हैं, एक तो होता है उद्देश्य विशेषण और एक होता है विधेय विशेषण। तो उद्देश्य विशेषण क्या होता है बच्चों? उद्देश्य विशेषण वह होता है जहां संज्ञा वर्ड से पहले क्या आए? विशेषण। संज्ञा वर्ड है ये, ये क्या है? संज्ञा वर्ड। यदि इससे पहले विशेषण आए, क्या आए? विशेषण, तो वो तो होता है उद्देश्य विशेषण। और यदि संज्ञा वर्ड है ये, संज्ञा वर्ड के बाद विशेषण आए, संज्ञा बद, संज्ञा वर्ड के बाद विशेषण आए तो उसे बोलते हैं हम बच्चों विधेय विशेषण। उसे क्या बोलते हैं बच्चों? विधेय विशेषण। तो आप इसमें आप आसानी से कर सकते हो। इसमें पूछा क्या है? उद्देश्य। तो उद्देश्य में क्या आएगा? पहले संज्ञा आएगी और बाद में क्या आएगा बच्चों? विशेषण। इस, इसमें बस फर्स्ट विकल्प ऐसा है, फर्स्ट विकल्प हाँ, तो इसमें जो फर्स्ट विकल्प है वह ऐसा है जिसमें पहले क्या आई हुई है? संज्ञा, और बाद में क्या आया हुआ है? विशेषण। बाद में क्या आया हुआ है? विशेषण। तो इसका राइट आंसर तो हो गया फर्स्ट विकल्प। तो दूसरे में क्या है? दीपक संज्ञा हो गई और बाद में क्या आया हुआ है? होशियार। कहने का मतलब है बाद में क्या है? विशेषण। तो ये किसमें जाएगा बच्चों? विधेय विशेषण में। ये किसमें जाएगा? विधेय विशेषण में। और दूसरा है इसमें यह बात सच है, यह बात दूसरा, तीसरा है इसमें यह बात सच है। तो बात की विशेषता बताई जा रही है कैसी है? सच। ये भी संज्ञा के बाद आया हुआ है, ये भी किसमें जाएगा? विधेय विशेषण में। तो उक्त सभी आंसर तो कभी हो ही नहीं सकता। तो जब आपने बच्चों तीन ऑप्शन को डिलीट कर दिया तो राइट आंसर पर आप आसानी से जा सकते हो। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? फर्स्ट विकल्प। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं।
यह तो मैं चुप बिल्कुल।
अगला क्वेश्चन है इसमें, लिखते समय वाक्य में कोई आवश्यक पद छूट जाए तो तो किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें फर्स्ट विकल्प है त्रुटि, दूसरा विकल्प है कोष्टक। क्या है बच्चों ये? कोष्टक, कोष्टक, कोष्टक। तीसरा है लाघव चिन्ह, चौथा है विवरण चिन्ह। तो बच्चों जैसे वाक्य में कोई वाक्य लिखा हुआ है उसमें से कोई पद आपसे छूट जाए, कोई शब्द छूट जाए, तो हम उसमें किसका प्रयोग करते हैं? त्रुटि का। तो त्रुटि का जो चिन्ह होता है वो ऐसे होता है, ऐसे ऐसे, ये दो प्रकार से होती है त्रुटि चिन्ह। तो समझ आया होगा आपको। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? फर्स्ट विकल्प। अगला देखते हैं इसमें, मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? मानसिक विशेषण, इसमें हलंत है बच्चों। मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? फर्स्ट है मान, सेकंड है मनस, थर्ड है मानस और फोर्थ है मनसा। तो आपको पता होगा यदि आपने मानसिक शब्द के टुकड़े कर लिए तो आप इसका आंसर आसानी से दे सकते हो बच्चों। तो यदि आपको पता है मान, मनस, मनस धन इक, मनस धन इक, मैंने आपको हमेशा बताया है जब भी शब्द के पीछे एक प्रत्यय लगे, क्या लगे बच्चों? एक प्रत्यय लगे तो वो वह आगे के वर्ड में आदि वृद्धि कर देता है। जिस प्रकार से आपको मनस शब्द है, इस मनस शब्द में माँ है, लेकिन एक प्रत्यय जैसे ही हमने इसको इसमें लगाया तो जब इन हम दोनों को मिलाकर के हमने शब्द लिखा तो वो क्या बनेगा बच्चों? मानसिक। क्या बनेगा? मानसिक। तो मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? मनस मूल शब्द से, हलंत वाला मनस, तो किससे बना है बच्चों? मनस। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। इसमें पूछा है शुद्ध वाक्य। फर्स्ट विकल्प है इसमें आज गर्म लू चल रही है। सेकंड विकल्प है प्रेम करना तलवार की धार पर चलना है। थर्ड है इसमें हमें दूध को पीना चाहिए, हमें दूध को पीना चाहिए। और फोर्थ है राम ने अहिल्या का उद्धार किया। तो बच्चों दे, आपने दे दिया होगा इसका राइट आंसर। तो शुद्ध बताना है आपको, क्या बताना है बच्चों? शुद्ध वाक्य। तो तीन ऐसे वाक्य हैं जो कैसे हैं? अशुद्ध। तो बच्चों जो लास्ट का जो विकल्प है उसमें आप देख सकते हो अहिल्या शब्द ये अशुद्ध है। ये कैसा है? अशुद्ध। तो अहिल्या कैसे शुद्ध लिखा जाता है? इसमें ई की मात्रा नहीं आती। अहिल्या क्या लिखा जाता है? अहिल्या।
ज़्यादातर हम इसको ऐसे लिखते हैं, लेकिन ये कैसा है? अशुद्ध। तो लास्ट के सेंटेंस में अशुद्धि क्या है? शब्द संबंधी अशुद्धि है। तो अहिल्या कैसे लिखते हैं? ऐसे। तो ये ऑप्शन डिलीट। दूसरा, हमें दूध को पीना चाहिए, हमें दूध को पीना चाहिए। तो बच्चों आपको पता होगा निर्जीव कर्म के साथ कारक चिन्ह का प्रयोग करना अनुचित होता है। तो इसमें दूध क्या है? निर्जीव कर्म, और इसके साथ क्या लगाया हुआ है? को विभक्ति। तो निर्जीव कर्म के साथ चिन्ह या परसर्ग का प्रयोग करना कैसा होता है? अनुचित। तो ये भी ऑप्शन कैसा हुआ? डिलीट, क्योंकि यदि ये ऐसे होता हमें दूध पीना चाहिए तब तो ये सही था, इसमें को नहीं आता तब तो ये सही था, लेकिन अब इसमें को दे दिया तो ये कैसा हो गया? अशुद्ध। फर्स्ट विकल्प देखते, आज गर्म लू चल रही है। तो बच्चों मैं आपसे पूछती हूँ, जब लू चलती है वो क्या ठंडी होती है? ठंडी होती है क्या वो? नहीं होती ना। लू तो, लू शब्द अपने आप में एक गर्म शब्द है। लू शब्द अपने आप में क्या है? गर्म शब्द। अनावश्यक संबंधी अशुद्धि है। लू अपने आप में गर्म रहती है, अतः शुद्ध रूप क्या होगा इसका? आज लू चल रही है। तो इसमें दो शब्द एक जैसे आ गए, गर्म भी और लू भी। लू तो खुद अपने आप में कैसी होती है? गर्म। कहीं आपने ठंडी सुना है? नहीं सुना ना। गर्मियों में चलने वाली गर्म हवाओं को लू कहा जाता है, आपने पढ़ा होगा राजस्थान ज्योग्राफी में। तो ये दो शब्द इसमें, एक शब्द इसमें अनावश्यक आया है जिसकी आवश्यकता नहीं थी, ये ऑप्शन भी डिलीट हुआ। तो बच्चों जब आपने तीन विकल्पों को डिलीट कर दिया तो आप राइट आंसर पर आसानी से जा सकते हो। तो इसका राइट आंसर क्या हुआ? प्रेम करना तलवार की धार पर चलना है। किसकी धार पर चलना है बच्चों? तलवार की धार पर। कभी भी चल जाएगी ये, मार डालेगी आपको जिंदगी भर के लिए, इससे तो दूर ही रहो बच्चों। किस विकल्प में तत्सम शब्द प्रयुक्त हुआ है? किस विकल्प में तत्सम शब्द प्रयुक्त हुआ है? कैसा शब्द बच्चों? तत्सम। तो आपको पता होगा तत् प्लस सम। तत्सम शब्द किससे बना है बच्चों? तत् प्लस सम से। तो तत् माने जैसा और सम माने समान। जैसे का मतलब है जो शब्द संस्कृत में जैसा है वैसा का वैसा हिंदी में आ गया। तो जो शब्द संस्कृत से बने होते हैं उन्हें बोलते हैं तत्सम। तो आपको कहने का मतलब है इस क्वेश्चन में क्या देखना है? तत्सम शब्द। तो फर्स्ट विकल्प है कृषक, सेकंड विकल्प है इसमें रानी, थर्ड विकल्प है इसमें निठुर और फोर्थ विकल्प है इसमें कान्हा।
तो इसको देखते हैं बच्चों। तो आपको पता होगा कान्हा शब्द कैसा है? तद्भव। कैसा शब्द है बच्चों? हिंदी का शब्द है। तद्भव किससे बोलते हैं? हिंदी का। तो कान्हा को संस्कृत में क्या बोलेंगे? कहने का मतलब है तत्सम में क्या बोलेंगे? कृष्ण। क्या बोलेंगे बच्चों? कृष्ण। तो ये ऑप्शन कैसा हुआ? डिलीट। अब रानी आपको पता है ये हिंदी का शब्द है, लेकिन संस्कृत में इसको कहने का मतलब है तत्सम में क्या बोलते हैं इसको? राज्ञी। संस्कृत में क्या बोलते हैं? तत्सम में राज्ञी। ये ऑप्शन भी डिलीट हुआ। निठुर। निठुर तो ये हिंदी का शब्द है, लेकिन इसे तत्सम में क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं बच्चों? निष्ठुर। निष्ठुर, जैसे युधिष्ठुर, निष्ठुर। क्या बोलते हैं बच्चों? निष्ठुर। तो तीन विकल्प हैं वो डिलीट कर दिए हमने। तो बचा कौन सा विकल्प? फर्स्ट विकल्प। तो इसका राइट आंसर तो क्या हो गया? फर्स्ट विकल्प। आपको पता होगा कृषक शब्द संस्कृत का है, कहने का मतलब किसका है बच्चों? तत्सम का। किसका है? तत्सम का। और कृषक का तद्भव क्या होगा बच्चों? कृषक का तद्भव होगा किसान। क्या होगा? किसान। किसान। क्या होगा? किसान। तो आई होप बच्चों आपको समझ आए आए होंगे ये दस क्वेश्चन। तो नेक्स्ट, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल स्टडी विद तिवारी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइज आप पहले सब्सक्राइब कर लें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।